वेल तो दोस्तों एक बार फिर से आज कहूँ आपके लिए एक बिल्कुल से नॉलेजेबल एंड यूजफुल वीडियो लेके। बेसिकली दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं बताऊंगा किस तरह से दोस्तों आप अपने घर बैठे, जी हाँ दोस्तों घर बैठे आप अपने आधार कार्ड को अपडेट कर सकते हो, आप अपने आधार कार्ड में कुछ भी चेंजेस ला कर सकते हो। सपोज that कि आपके आधार कार्ड में आपका नाम गलत है, या फिर आपका फादर्स नेम गलत है, या फिर आपका जो रजिस्टर्ड फ़ोन नंबर है वो गलत है। तो आज के इस वीडियो में मैं यही बताऊंगा कि सिंपली से दोस्तों विदाउट कहीं विजिट किए, विदाउट कहीं गए दोस्तों घर बैठे आप किस तरह से अपने आधार कार्ड को आ, कुछ भी आधार कार्ड में चेंजेस कर सकते हो, वो भी विदाउट कोई ज़्यादा परेशानी के। एंड एक बात मैं और गारंटी दे सकता हूँ दोस्तों, अगर आज की इस वीडियो को आप एंड तक देख लेते हो तो हंड्रेड परसेंट, चलिए वन थाउजेंड परसेंट मैं गारंटी देता हूँ कि दोस्तों नेक्स्ट टाइम दोस्तों आपको जो ये जो टैग है how to edit phone number in Aadhaar card, how can edit name on Aadhaar card, तो इस तरह के जो भी क्यूरी है आप कभी भी दोस्तों सर्च नहीं करोगे, because आपका जो सारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ये मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ। हंड्रेड की थाउजेंड परसेंट मैं ये गारंटी देता हूँ। तो वीडियो आपके लिए दोस्तों बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होने वाली है, बस वीडियो में एंड तक बने रहना, आपका सारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो चले कर लेते हैं वीडियो को फटाफट start without wasting a second.
दोस्तों इस वीडियो में हम देखेंगे कैसे हम अपने आधार कार्ड से लिंक मोबाइल नंबर को चेंज करवा सकते हैं, या फिर अगर हमारे आधार कार्ड के साथ कोई भी मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो कैसे हम एक नया मोबाइल नंबर अपने आधार कार्ड के साथ लिंक करवा सकते हैं। अगर आपको भी अपना आधार कार्ड से लिंक मोबाइल नंबर चेंज करवाना है या नया मोबाइल नंबर ऐड करवाना है तो उसके लिए सबसे पहले आपको गूगल क्रोम पर जाकर UIDAI लिखकर एंटर करना होगा।
रुकिए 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 दोस्तों, अभी ट्विस्ट तो बाकी है, बस एक मिनट आप रुक जाइए।
यहाँ पर पेमेंट सक्सेसफुली हो चुकी है। अब यहाँ पर सबसे ज्यादा ध्यान देने की बात यह है कि नीचे आपको तीन ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं। इसमें जो बीच वाला ऑप्शन है यानी एप्लीकेशन फॉर्म वाला ऑप्शन, यहाँ पे आपको क्लिक करना है और जो भी एप्लीकेशन फॉर्म ओपन होगा उस एप्लीकेशन फॉर्म को आपको प्रिंट करवा के आधार सेवा केंद्र पर लेके जाना है।
कोई भी ऐसा वे नहीं है कि जिसके माध्यम से आप अपने आधार कार्ड से फ़ोन नंबर को घर बैठे लिंक कर पाओ। फर्स्ट।
समझ आई ना? समझ रहे हो क्या था? समझ रहे हो नहीं? कैसा बुड़बक आदमी हो जी तुम, अभी तक नहीं समझ आया। अरे बुड़बक बना रहे थे तुमको, बुड़बक। ये जो वीडियो दिखाए क्लिप बीच बीच में, वो क्या था? वो जो सभी वीडियोस बनाते हैं जितना भी इस टैग पे इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन देते हैं। लास्टली मैंने दिखाया ना आपको सभी वीडियो का लास्टली का क्लिप दिखाया कि वहाँ पे बताता है कि अपॉइंटमेंट बुक हो गया तो आप अपने नियर सेंटर में जाओ जहाँ पे आधार कार्ड का चेंजेस किया जाता है, आधार कार्ड सेंटर, तो वहाँ जाके आप कराओ। तो मैंने दिखाया ना आपको दो तीन वीडियो दिखाया, तो सारा वीडियो में लास्टली यही बताया जाता है। शुरुआत में आपको ये बताया, जिस तरह से मैंने बताया कि मैंने आपको थाउजेंड परसेंट गारंटी दिया कि मैं गारंटी से आपका घर बैठे मैं बताऊँगा किस तरह से आप अपने आधार कार्ड में कुछ भी चेंजेस कर सकते हो। तो उसी तरह से दोस्तों आपको झांसा देते हैं दोस्तों, अभी भी अवेयर हो तो ये सब चीज़ ना दोस्तों मैं आपको पहले ही बता दूं, जो भी आधार कार्ड हो गया या फिर पैन कार्ड हो गया, तो ऐसा कोई प्रोसेस ही अभी तक नहीं बना है जिससे कि जिससे कि हेल्प से दोस्तों आप अपने आधार कार्ड या फिर पैन कार्ड में कुछ चेंजेस कर सकते हो, वो भी घर बैठे ऑनलाइन। तो ऐसा अभी तक कोई भी प्रोसेस नहीं बना है दोस्तों। अगर आपको आधार कार्ड में कुछ भी चेंज कराना है, नाम चेंज कराना है, फोटो चेंज कराना है, या फिर दोस्तों अगर उसमें आपका बायोमेट्रिक जो फिंगरप्रिंट है वो नहीं अच्छे से चल रही है, तो इसी तरह की जो भी प्रॉब्लम है आपके आधार कार्ड में या फिर दोस्तों पैन कार्ड में, तो इस तरह का जो भी चेंजेस होगा आपका यहाँ पे ऑनलाइन कोई नहीं कर सकता। जब भी होगा जहाँ पे आपका आधार सेंटर है या फिर इस तरह का जहाँ पे काम होता है तो वहीं पे हो सकता है, ऑफिशियली जगह पे ही आपका इस तरह का काम हो सकता है। आप घर बैठे इस तरह का काम कभी नहीं कर सकते। तो आप ये जो वीडियोस देखते हो दोस्तों, कोई भी वीडियोस आप देखते हो इस टाइप का, तो सबसे पहले आप करो कि आप सिर्फ वीडियोस में नहीं दोस्तों, कुछ प्रोडक्ट भी आप खरीद जाते हो दोस्तों, नीचे में रिव्यू होता है, तो एक बार दोस्तों एक मिनट के लिए आप सारा रिव्यू पढ़ लो। नीचे में जो रिव्यू होता है तो जो वीडियो ऑलरेडी वॉच कर लिए रहते हैं वो रिव्यू लिखते हैं, वो बताते हैं कि आगे वाले जो भी बंदे आते हैं तो अगर उसमें कुछ वीडियो में अगर उसने कुछ झूठ बोला या फिर इस तरह का कुछ वॉच टाइम के लिए फ्रॉड किया तो नीचे बता देते हैं। वो अच्छा से आप कमेंट पढ़ लोगे तो आपको ऑटोमेटिकली से आपका जो भी टाइम आप वीडियो देखने में लगते हो, पाँच मिनट छः मिनट आप जो भी वीडियो में आप समय देते हो, तो एक मिनट आप कमेंट पढ़ लोगे तो आपका जो सब भी कन्फ्यूजन क्लियर हो जाएगा। वो बता देगा, जो भी व्यूअर्स ऑलरेडी वॉच करते हैं वो बता देते हैं कि ये झूठा वीडियो है या फिर कुछ ना कुछ कमेंट करके वो क्लू दे ही देते हैं। तो नेक्स्ट टाइम दोस्तों कोई भी वीडियो इस टाइप का, अब मैं तो पहले बोलूँगा आप इस तरह का वीडियो देखो ही नहीं दोस्तों। अगर आपको आधार कार्ड या फिर पैन कार्ड में कुछ भी चेंजेस कराना है तो आप सिंपली से जाओ, आपका नियर बाय जो भी आधार कार्ड सेंटर है वहाँ जाओ, आपको जो भी चेंज कराना है वहाँ पे आसानी से जो भी प्रोसेस है उस प्रोसेस के साथ आपका चेंज हो जाएगा। अगर यहाँ पे वीडियो देखो तो सेम दोस्तों आपको बोलेगा अपॉइंटमेंट बुक कर लो, ये कर लो, एंड आपका जो टाइम वेस्ट कर देगा एंड फिर आपका प्रॉब्लम भी नहीं सॉल्व होगा। लास्ट आपको यहाँ पे अपॉइंटमेंट लेके फिर से दोस्तों आपको वहाँ पे आधार कार्ड सेंटर आपका नियर बाय जाना ही पड़ेगा। तो दोस्तों अभी अवेयर हो दोस्तों, इस टाइप का वीडियो आप मत देखो, इग्नोर करो। ये सब दोस्तों बस वॉच टाइम एंड व्यू के लिए ये सब किया जाता है दोस्तों। पैसा तो कुछ भी करा देती है, आपको पता है। सेम टू दोस्तों जो भी व्यूअर्स जो भी यूट्यूबर हैं जो के जिनके वीडियो को आप देखते हो तो वहाँ पे उसको पैसा मिलता है तो दो तीन मिनट का वो वीडियो झूठ बना के आपको इग्नोर कर देता है, आपको यहाँ पे उलझा के रखता है, उसका पैसा बन जाता है, उसका क्या जाता है दोस्तों। इस सब चीज़ से दोस्तों अवेयर हो, अभी भी टाइम है दोस्तों, मैं यही बोलूँगा। एंड आई होप कि दोस्तों इस वीडियो के हेल्प से दोस्तों आप समझ गए हो कि इस तरह का जो भी ऑफिशियली काम होता है आधार कार्ड पैन कार्ड, तो इस तरह का काम दोस्तों आपके घर से घर बैठे ऑनलाइन आप नहीं कर सकते। इसका जो ऑफिशियली जहाँ पे इस सब का काम ही होता है, जैसे आधार कार्ड का चेंजेस कराना, तो वो सब आप आधार कार्ड सेंटर में ही जाके करा सकते हो, इधर उधर आप कहीं नहीं करा सकते हो। तो आप नेक्स्ट टाइम इस तरह का वीडियो नहीं देखोगे। एंड साथ ही दोस्तों आपको वीडियो भी पसंद आएगी, वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक कर देना एंड साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना। एंड साथ ही दोस्तों अगर आपके मन में कुछ इसी तरह का प्रॉब्लम है तो नीचे आप कमेंट में मुझे बता सकते हो, मैं डेफिनेटली दोस्तों उसका मैं आंसर दूंगा, या फिर हो सके तो डेफिनेटली मैं उसका वीडियो बना के आपको सॉल्यूशन देगा अगर वो पॉसिबल होगा तो। तो दोस्तों तब तक के लिए जय हिंद, इस तरह के वीडियो के साथ मिलता हूँ नेक्स्ट टाइम।